आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं sabaKajahaan के बारे में। हाल फिलहाल में ये काफ़ी ज़्यादा जो है सुर्खियों में छाई हुई है, एक काफ़ी अच्छी व्लॉगर है। इनको भाई मैं तो इसी तरीके से इंट्रोड्यूस करूँगी, हालांकि कुछ लोग इनको दीपिका की ननद के तरीके से भी जानते हैं, बट इन्होंने जो यूट्यूब पर आई उसके बाद अपना खुद का नाम कमाया और उन्होंने वहाँ से काफ़ी उपलब्धियाँ हासिल की। अब कई सारी सेलिब्रिटीज़ के जो घर वाले होते हैं वो आते तो हैं, जैसे वही चैनल बनाते हैं, लेकिन हर कोई इतना फेमस नहीं हो पाता जितनी सबा हो गई। तो हम यही कहेंगे कि इनके पीछे इनकी मेहनत है और इनके फैमिली का सपोर्ट है, क्योंकि मैंने जो इनके जो वीडियोस देखे ना मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगता है, क्योंकि फैमिली वाले होते हैं यार, फैमिली को मोस्ट लेके कुछ ऐसे रोना पीटा नहीं होता, अच्छे व्लॉग्स होते हैं। तो इन्होंने जो अपना नाम कमाया अपने खुद के बलबूते पर कमाया है। अभी कुछ दिनों पहले इनके जो बॉयफ्रेंड है वो सुर्खियों में आए, सनी जिनका नाम है वो सुर्खियों में आए, क्योंकि उनके साथ में इनकी एंगेजमेंट वगैरह और अब शादी तय हो गई है, मतलब शादी होने वाली है। इसी बीच जो उनके बॉयफ्रेंड हैं उन्होंने अपनी जॉब छोड़ दी और वो आ गए इंडिया वापस। पहले वो बाहर जॉब करते थे, तो तब उन्होंने जॉब छोड़ी तो उनके जो कुछ मतलब जो सबा को कुछ पसंद करने वाले होंगे या फिर कुछ टारगेट करने वाले होंगे, ऐसे लोगों का कहना ये था कि जो सनी है वो पैसे के पीछे थे सबा के, और उन्होंने सबा के पैसे की वजह से उनसे शादी कर रहे हैं और अब वो नौकरी भी छोड़ के इसीलिए आ गए। बहुत सारे सवालों के बाद में सबा ने इस इन सवालों को जो है क्लियर किया और उन्होंने आके एक वीडियो बनाई। तो वो वीडियो मैंने देखी उनकी, मुझे का, काफ़ी सारी बातें काफ़ी अच्छी लगी। पहले तो उन्होंने अपने जो फैंस हैं उन, और जो फ्रेंड्स हैं उनको ये क्लियर किया कि जो उनके बॉयफ्रेंड है आठ साल से उनके साथ में है, जब सबा सबा का कोई भी चैनल नहीं था। तो आप समझ सकते हैं कि इतने साल से कोई बंदा है वो किसी लालच में नहीं था, स्टार्टिंग से ही उनके साथ में है। तो ये सबा की भी हम अच्छी बात बोलेंगे कि आज वो इस मुकाम पर है और फिर भी अपने जो साथी है उनको, पार्टनर को नहीं छोड़ रही है, उनके साथ में है। और उस लड़के का भी मानेंगे जो इतने साल से उनके साथ में है और इतने साल से इस रिलेशन को निभा रहा है। इसके बाद में दूसरी बात उन्होंने कही कि भाई उन्होंने मेरे कहने पे जॉब छोड़ी क्योंकि मैं देश से बाहर नहीं जाना चाहती थी। तो ये बातें कुछ लोगों को हज़म नहीं हो रही। तो मैं एक बात कहना चाहूँगी कि आज के टाइम में भी बहुत से लोग हैं जो अपने देश से जुड़े रहना चाहते हैं, इसमें से ही सबा भी है एक जो अपने देश से जुड़ी रहना चाहती है। तो इसमें बुराई क्या है? वो नहीं चाहती कि वो अपनी फैमिली से अलग हो, क्योंकि आप देख सकते हैं वो अपनी फैमिली से काफ़ी ज़्यादा अटैच है, अपनी मदर से काफ़ी ज़्यादा अटैच है। वो नहीं चाहती कि वो बाहर जाए। तो इस चीज़ में कोई बुराई और कोई संदेह की बात नहीं होती। बहुत सी औरतें ऐसी होती है, बहुत सी महिला ऐसी होती है, बहुत सी लड़कियां ऐसी होती है नहीं जाना चाहती, तो इसमें संदेह करने की क्या बात है। अब भाई जिस लड़के से उनकी शादी होगी और उसके साथ जाने के लिए ऑब्वियस सी बात है, अगर वो बाहर जॉब करता होगा तो उनको अपनी कंट्री छोड़नी पड़ेगी, उनके साथ जाने के लिए सब कुछ छोड़ना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं चाहती थी, उन्होंने उनसे अपने जो बॉयफ्रेंड है उनसे बोला और वो उनके लिए जॉब छोड़ के आ गए। और जो बंदा बाहर जॉब कर रहा था, उसको एक्सपीरियंस है, उसको यहाँ पे इंडिया में भी अच्छी जॉब मिल जाएगी। तो लोगों को इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम किस बात से होती है? सिर्फ इसलिए कि किसी को उठा के टारगेट करना है तो आप कुछ भी बोलोगे क्या? मतलब कि आप सबा अगर यूट्यूब पर है, वो वीडियोस बना रही है, तो उसमें यार उस बंदे को तुम मेंटली हरेस कर रहे हो, टॉर्चर कर रहे हो एक इंसान की। कहाँ तक मतलब तुम लोग गिर जाते हो, कहाँ तक तुम लोग बोल सकते हो या सोच सकते हो। ये मैं अगर उनकी जगह कोई और भी होता ना, कोई भी यूट्यूबर या कुछ भी होता, तो मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। क्योंकि यहाँ पे ना लोगों को ऐसा दिखा दिया जाता है कि अगर कोई कुछ कर रहा है, अगर चलो आज सबा के पास पैसे है, कल नहीं थे, आज पैसे हैं और उसके साथ में कोई कुछ है तो वो लालच की वजह से ही होगा। तो ये शायद लोग ऐसा सोचते हैं क्योंकि वो खुद लालची होते हैं, तो जो लोग जैसा होते हैं वैसे ही वो सोचते हैं। तो ऐसा नहीं होता कि ज़रूरी हर इंसान लालच की वजह से आपसे जुड़ा हुआ हो। तो आप उनकी शादी होने वाली है, उनको बेस्ट विशेष दीजिए कि फालतू के चोचलों में ना पड़े। बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड हो जाती है ये चीज़ें दूसरे इंसान के लिए जो कि यूट्यूब पर नहीं होता, उसको ये सब चीज़ें सुननी पड़ती है बिना मतलब ही। तो ऐसा ना करें। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आपके फेवरेट यूट्यूबर का नाम ज़रूर बताइएगा और आपको sabaKajahaan चैनल कैसा लगता है। अच्छा, मुझे इनकी फैमिली में जितने भी चैनल हैं उसमें से सबा का ही ज़्यादा पसंद है और वही मैं देखती हूँ, बाकी मैं नहीं देखती हूँ। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.